सो हे गाइस, स्वागत है आपका Medical Jankari में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं clean and dry cream के बारे में, जो आपको देखने को मिल जाती है मिडा स्क्वायर फार्मा कंपनी की। काफ़ी ज़्यादा फेमस क्रीम है ये और इसका आपको पाउडर का भी रूप मिल जाता है। बेसिकली ये महिलाओं के लिए वेजाइनल इन्फेक्शन के लिए यूज़ की जाती है। तो आज के इस वीडियो में हम डिटेल्स में समझते हैं किन किन कंडीशनों में महिलाओं को यूज़ करना चाहिए, क्या इसका side-effects होता है, लेने का तरीका या लगाने का तरीका क्या होता है, क्या इसको इंटरनली लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते हैं। सारी जानकारी के लिए लास्ट तक वीडियो को देखते रहिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। बेसिकली ये एक एथिकल क्रीम आ जाती है, पंद्रह ग्राम की कीमत है लगभग एक सौ उन्नीस रुपये की। इसमें जो इंग्रेडिएंट्स पर नज़र डालते हैं उसमें आपको मिल जाता है clotrimazole, जो कि एक फंगल साल्ट होता है। बेसिकली एक क्रीम बेस होता है, ये आपके इन्फेक्शन को, फंगल इन्फेक्शन को रोकने में मदद करता है। clotrimazole एक फंगल इन्फेक्शन साल्ट होता है जो इन्फेक्शन की तरह काम करता है। मतलब किसी प्रकार से अगर फंगल इन्फेक्शन हो गया है वजाइनल वगैरह में तो इस प्रकार से काम करता है। लेकिन इसके कई प्रकार के और भी फ़ायदे होते हैं। डिटेल्स इसके बेनिफिट्स के बारे में बात करें तो फंगल इन्फेक्शन के लिए तो आप यूज़ कर ही सकते हो, और साथ ही साथ कैंडिडिआसिस के लिए, दाद के लिए, आपका फंगल किसी प्रकार से हो, योनि में फंगल हो रहा हो, योनि में सूजन आ रही हो, योनि में जलन होना, जॉक ईच के लिए भी आप इस साल्ट का यूज़ कर सकते हो। लेकिन जो इसका clean and dry जो आपको बताती है कि किन किन कंडीशनों में महिलाओं को यूज़ करना चाहिए, बेसिकली महिलाओं के लिए ही clean and dry के नाम से आपको ये मिल जाता है। जैसे कि अगर योनि में जलन हो रही है, योनि में खुजली हो रही है, वाइट डिस्चार्जिंग की वजह से एलर्जी हो गया है, इरिटेशन हो रहा है, सैनिटरी पैड लगाने से एलर्जी हो जाती है, इरिटेशन हो जाता है, हेयर रिमूवल क्रीम कई बार आपको क्या रिएक्शन कर जाती है, तो उसमें आप इस क्रीम का यूज़ कर सकते हो। साथ ही साथ पसीना आना, पीरियड्स के समय दिक्कत हो जाना, यीस्ट इन्फेक्शन की वजह से, टाइटनिंग की वजह से, या फिर अगर आप सेक्सुअल एक्टिविटीज़ वगैरह करते हो उसके बाद अगर आपको किसी तरीके से एलर्जी या रिएक्शन देखने को मिलते हैं तो आप इस क्रीम को यूज़ कर सकते हो। बेसिकली इसको लगाया किस तरीके से जाता है, ये एक्सटर्नली यूज़ ओनली होता है, यानी वजाइनल एरिया में लगाया जाता है। वजाइनल के अंदर इस क्रीम को कहीं भी कभी भी नहीं लगाना चाहिए। अगर आपको इंटरनली किसी तरीके से प्रॉब्लम है तो ये कैंडिडा जो आता है, कैंडिड we, candid we jail आता है, जो विजल जो होता है वजाइनल इंटरनली यूज़ आप उसमें कर सकते हो, लेकिन ये केवल केवल एक्सटर्नली होता है, यानी वजाइनल के आउटर एरिया किसी प्रकार से आप इसको यूज़ कर सकते हो। यूज़ करने का तरीका क्या है, किसी भी इफेक्टिव एरिया पे आपने लगाना है तो सबसे पहले उस एरिया को clean and dry कर लीजिएगा, उसके बाद आपने इस क्रीम को लगाना है। मिनिमम आपको पाँच से सात दिन तक ही इसका यूज़ करना है, उसके बाद यूज़ नहीं करना है। अगर आपको किसी प्रकार से कोई रिजल्ट नहीं मिलता है या किसी प्रकार से इन्फेक्शन हो रहा है तो डॉक्टर से कंसल्ट करें आगे अगर आप इसको यूज़ करना चाहते हो। चार साल से छोटे बच्चों में इसका यूज़ कतई भी नहीं करना चाहिए और प्रेगनेंसी के दौरान भी clean and dry cream का यूज़ नहीं करना चाहिए।
Side-effects, आपको एलर्जिक रिएक्शन वगैरह हो सकते हैं, चकत्ते हो सकते हैं। अगर किसी प्रकार से आपको रिएक्शन देखने को मिले या किसी प्रकार से चकत्ते देखने को मिले तो क्रीम को यूज़ नहीं करना चाहिए। तो इस प्रकार से आप clean and dry का यूज़ कर सकते हो और इन इन कंडीशनों में यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको ओवरऑल एक चीज़ मैं बताऊँ कि वजाइनल इन्फेक्शन में आप clean and dry का केवल यूज़ कर सकते हो। clotrimazole एक बहुत ही अच्छा इंग्रीडियंट्स है जो बहुत ही कमाल का रिजल्ट आपको देता है। तो गाइस ये था कुछ clean and dry cream के बारे में details video, uses, side effect, precaution, doses वगैरह मैंने आपको बता दिया है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। कुछ डाउट रहेगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay bye, tata, thank you for watching.